तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे ही होंगे। तो फाइनली अब इंतजार खत्म हो गया और आज मैं गोरखपुर मेट्रो पर लेटेस्ट और डिटेल्स वीडियो लेकर आ चुका हूं। वीडियो काफी मजेदार होने वाली है, तो प्लीज वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में ए टू जेड जानकारी बताने वाला हूं और उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो देखने के बाद दूसरी कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, इसी प्रकार की फ्यूचर में भी latest update देखते रहने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अब गोरखपुर मेट्रो लाइन की शुरुआत से शहर के आर्थिक विकास को बढ़ावा मिलने की उम्मीद होने लगी है। आइए आपको गोरखपुर मेट्रो की ताजा खबरों और गोरखपुर मेट्रो प्रोजेक्ट से रूबरू कराते हैं। गोरखपुर मेट्रो परियोजना की देखरेख Uttar Pradesh metro rail corporation limited द्वारा की जा रही है। योजना के अनुसार दो मेट्रो लाइनों का निर्माण किया जाएगा और गोरखपुर में कुल 27 मेट्रो स्टेशन होंगे, क्योंकि yogi आदित्यनाथ जी उत्तर प्रदेश सरकार ने 2017 में यूपीएमआरसीएल को परियोजना के समन्वयक के रूप में नियुक्त किया। यूपीएमआरसीएल को हितधारकों को एक साथ लाकर चरण एक शुरू करने का काम सौंपा गया था। Rail India technical and economic service ने एक परियोजना रिपोर्ट तैयार की, जिसे मार्च 2019 में निगम को प्रस्तुत किया गया था। इसे अक्टूबर 2020 में राज्य मंत्रिमंडल द्वारा अनुमोदित किया गया था। सार्वजनिक निवेश बोर्ड ने नवंबर 2021 में परियोजना के पहले चरण को मंजूरी दी थी, मगर अब फिलहाल अभी गोरखपुर में दो रूट पर मेट्रो चलाने जा रही हैं। गोरखपुर मेट्रो रूट की दो लाइनें इस कुछ प्रकार होंगी, जिसमें से पहली लाइन श्यामनगर से सूबा बाजार तक होगा, तो वही दूसरी लाइन गुलरिहा से कचहरी चौराहा तक होगी। चलिए अब एक नजर डालते हैं इन लाइनों और इन दोनों रूटों पर पड़ने वाले स्टेशनों की डिटेल्स ध्यान देंगे। पहली लाइन श्यामनगर से सूबा बाजार तक चलेगी, जिसमें कुल 16 स्टेशन शामिल होंगे। इस मेट्रो लाइन की लंबाई सोलह पॉइंट पंचानवे किलोमीटर है। यहाँ वे विभिन्न स्टेशन हैं जिन्हें यह मेट्रो लाइन कवर करेगी। श्यामनगर, बरगदवा, शास्त्री नगर, नथमलपुर, गोरखनाथ मंदिर, हजारीपुर, धर्मशाला। यह एक इंटरचेंज स्टेशन भी रहेगा। गोरखपुर रेलवे स्टेशन, विश्वविद्यालय, मोहद्दीपुर, रामगढ़ झील, AIIMS, Malviya Nagar, MMM engineering college, Divya Nagar, Suba Bazar तक रहेगा। चलिए अब दूसरी लाइन की बात करते हैं, तो ये गुलरिहा से कचहरी चौराहा तक चलेगी, जिसमें कुल 11 स्टेशन शामिल होंगे। इस मेट्रो लाइन की लंबाई 10.46 किलोमीटर है। आइए उन विभिन्न स्टेशनों पर भी एक नजर डालें जिन्हें यह मेट्रो लाइन कवर करेगी। Gulriha, BRD medical college, Mugla, Khanjanchi Bazar, Basharatpur, Ashoknagar, Vishnunagar, Asuran Chowk, Dharamshala. ये एक इंटरचेंज स्टेशन भी रहेगा। गोलघर, कचहरी चौराहा तक चलेगी। दोस्तों, अब जो मैं बताने वाला हूं उसे ध्यान से सुनिएगा, इसमें आपका काफी प्रॉफिट होगा मेट्रो स्टेशन बन जाने से। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, गोरखपुर मेट्रो लाइन के पास संपत्ति में निवेश करना एक अच्छा निर्णय हो सकता है। यह विकास के लिए एक उत्कृष्ट अवसर और निवेश पर महत्वपूर्ण प्रतिफल प्रदान कर सकता है। गोरखपुर मेट्रो लाइन के पास संपत्ति में निवेश करते समय विचार करने के लिए यहाँ कुछ शीर्ष स्थान भी बताया गया है, जैसे कि बशारतपुर। यहाँ पर पूर्वी गोरखपुर में स्थित बशारतपुर मेट्रो लाइन के निकट होने के कारण मांग वाले आवासीय क्षेत्र के रूप में उभर रहा है। दूसरी लाइन पर बशारतपुर क्षेत्र के लिए एक मेट्रो स्टेशन होगा। इसके अलावा पहली लाइन पर आगामी शास्त्री नगर मेट्रो स्टेशन बशारतपुर से 4.2 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह एक शांतिपूर्ण रहने का वातावरण और स्कूल, अस्पताल और मनोरंजन केंद्र जैसी आवश्यक सुविधाएं प्रदान करता है। बशारतपुर में संपत्ति की कीमतें अपेक्षाकृत सस्ती हैं, जो इसे बजट के प्रति जागरूक निवेशकों के लिए एक आदर्श विकल्प बनाती हैं। वहीं अगर दूसरी स्टेशन की बात करें तो सिविल लाइंस स्टेशन गोरखपुर के मध्य में स्थित सिविल लाइंस एक प्रमुख आवासीय क्षेत्र है, जो मेट्रो लाइन से उत्कृष्ट कनेक्टिविटी प्रदान करता है। आगामी हजारीपुर और Dharamshala metro station civil line से तीन किलोमीटर से भी कम दूरी पर स्थित हैं। इलाके अपने सुनियोजित लेआउट, अच्छी तरह से बनाए रखा बुनियादी ढांचा और शैक्षिक संस्थानों, अस्पतालों और वाणिज्यिक केंद्रों से निकटता के लिए जाना जाता है। सिविल लाइंस में संपत्ति की कीमतों में लगातार वृद्धि देखी गई है, जिससे यह एक आकर्षक निवेश विकल्प बन गया है। और अगर वहीं हम शाहपुर स्टेशन की बात करें तो यहां असुरन चौक मेट्रो स्टेशन के करीब स्थित शाहपुर एक तेजी से विकासशील क्षेत्र है, जो आवासीय और व्यावसायिक संपत्तियों की पेशकश करता है। उक्त मेट्रो स्टेशन शाहपुर से लगभग 1.3 किलोमीटर की दूरी पर है। कॉलोनी अपने सुनियोजित बुनियादी ढांचे, अच्छी कनेक्टिविटी और शैक्षणिक संस्थानों, अस्पतालों और शॉपिंग सेंटरों से निकटता के लिए जानी जाती है। शाहपुर में संपत्ति की कीमतों में वृद्धि की प्रवृत्ति दिखाई गई है, जो निवेशकों को विकास क्षमता की तलाश में आकर्षित कर रही है। और फिर वही अगला स्टेशन बेतियाहाता की बात करें तो यहाँ गोरखपुर मेट्रो लाइन के करीब स्थित बेतियाहाता आवासीय और व्यावसायिक संपत्तियों के मिश्रण वाला एक हलचल भरा इलाका है। यह हजारियापुर मेट्रो स्टेशन से 1.8 किलोमीटर से भी कम दूरी पर है। बेतियाहाता बाजार, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स और शैक्षणिक संस्थानों सहित कई सुविधाओं के साथ एक जीवंत क्षेत्र है। अपने रणनीतिक स्थान के कारण बेतियाहाता में संपत्ति की कीमतों में काफी वृद्धि देखी गई है, जिससे यह निवेशकों के लिए एक आकर्षक विकल्प बन गया है। चलिए अब बात करते हैं रुस्तमपुर स्टेशन की। तो रुस्तमपुर गोरखपुर मेट्रो लाइन के पास एक और इलाका है। दूसरी लाइन पर गोलघर मेट्रो स्टेशन से लगभग दो किलोमीटर दूर निवेश की अनुकूल संभावनाएं प्रदान करता है। यह शहर के प्रमुख क्षेत्रों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है, जो इसे रहने के लिए एक सुविधाजनक स्थान बनाता है। रुस्तमपुर ने हाल के वर्षों में महत्वपूर्ण आवासीय और वाणिज्यिक विकास देखा है और संपत्ति की कीमतों में लगातार वृद्धि हुई है। यहाँ प्रॉपर्टी में निवेश करने से लॉन्ग टर्म रिटर्न मिल सकता है। मेट्रो सेवा शुरू होने से gorakhpur के आर्थिक और ढांचागत विकास को गति मिलेगी। ये शहर के भीतर विभिन्न क्षेत्रों के बीच संपर्क में सुधार करेगा। इसके जुड़ने से gorakhpur के निवासी अधिक सुगमता से आवागमन कर सकेंगे। मेट्रो लाइनों से शहर में संपत्ति की दरों में भी वृद्धि होगी। मेट्रो लाइन के साथ वाणिज्यिक और आवासीय संपत्तियों में विशेष रूप से कीमतों में उछाल देखा जाएगा। और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, gorakhpur metro का काम आपको दिसंबर 2023 तक देखने को मिलने लगेगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ आ गई होगी। अगर अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट में जरूर पूछें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह की एक और जानकारी के लिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी प्रकार की अपडेट देखते रहने के लिए। तो चलिए, आप अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।